नमस्ते, इजी आयरुवेदा में आपका स्वागत है, मैं डॉक्टर रेनेटा डिसोसा आज आज आप विरेचन गुलिका नामा के एक आयरुवेदिक दवा के बारे में जानेंगे जो टाबलेट रूप में है, इसका उपयोग विरेचन में करते हैं, जो एक पंचकर्म उपचार है और खबजा, ब्लोटिंग और ग्यास समस्यों में इस दवाई का उपयोग करते हैं विरेचन गुलिका के कुराग, कुराग और दवा का समय निर्दारिक चिकिसक के निर्नाई पर निर्बरह करता है विरेचन गुलिका के इंग्रीडियन्स के बारे में जानेंगे त्रिकटो यह तीन आउशदिय काली मिर्च, पिपली और आदरक का एक समो है यह पाचन शक्ती बढ़ाती है त्रिफला जो तीन आउशदिय फलों का एक समो है हरीतकी, विबीतकी और आमलकी यह व्यापक रूप से रेचक दवा के रूप में उपयोग किया जाता है और जटामामसी, काला जीरा, कटू की यह लिवर का हेल्प बढ़ाता है त्रिफरत यह व्यापक रूप से परगेटिव तरपी में उपयोग किया जाता है और विडंगा, जमल गोटा, इसे जैपल बीजबी कहते हैं यह अतियंत अतिसार करवा सकता है उपरुक्त जडी बुटियों का पौडर त्रिफला कशाय में मिलाकर गोलियां तयार की जाती है इस गोलियों को गुड, गरम पानी या ताजा आद्रग के रस के साथ दिया जाता है विरेचन गुलिका के दुश प्रबाव, यह दवा पेट में मरोड के दर्द के साथ गंबेड दस्त का कारण हो सकता है इसका उपयोग केवल चिकितसा परिवेशन के तहत किया जाना चाहिए यह बच्चों में गरबावती और स्तनपान के अवदी में इस दवा को ना लेना ही अच्चा है इसका निर्मान अशोक फार्मा क्यूटिकल्स आर्यो वाईदिशाला आधी आयरुवेदिक फार्मा कंपनियों द्वारा किया जाता है इसकी शेल्फ लाइफ निर्मान की तारिक से तीन साल है इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद आयरुवेद के बारे में अधिक जाने के लिए कृपया बेट कीजे